नमस्कार दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर अजय। मेरे YouTube channel doctor Ajay Kumar Singh में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज हम लोग बात करेंगे अपने Lungs को कैसे स्ट्रेंथन किया जाए, आपके Lungs कितना आपको सपोर्ट कर रहे हैं, वीक हैं या हेल्दी हैं, ये कैसे पता किया जाए। तो दोस्तों, वीडियो को अंत तक देखें। वीडियो के नीचे में एक लाल रंग का सब्सक्राइब बटन है, उसे जरूर दबा दें, जिससे ये फायदा होगा कि मेरे आने वाले नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलेगा। तो चलिए दोस्तों, हम लोग पहले पता करते हैं कि आपके Lungs कितने स्ट्रेंथन हैं, स्ट्रांग हैं या वीक हैं। सबसे पहले क्या करना है, लंबी गहरी सांस लेनी है और उसे 20 सेकंड तक होल्ड करने का कोशिश करना है। लंबी गहरी सांस लेनी है और उसे 20 सेकंड होल्ड करने का कोशिश करना है। जब आप देखते हैं कि 20 सेकंड होल्ड करने से पहले ही ऐसी नौबत आ जाती है कि सांस को छोड़ने की नौबत आ जाती है, ये इंडिकेट करता है कि आपके Lungs वीक हैं, उसे स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। हो सकता है ये चीज़ 10 सेकंड पर हो जाए या 15 सेकंड पर ही आपको सांस छोड़ने की नौबत आ जाए। या किसी किसी पेशेंट में क्या होता है कि वो 20 सेकंड से ज़्यादा, अगर 20 सेकंड से अगर ज़्यादा देर तक अगर वो होल्ड कर रहे हैं तो यानी उसके Lungs काफ़ी अच्छे हैं और भी उसे स्ट्रेंथन किया जा सकता है और काफ़ी वो स्ट्रेंथन की ओर जा रहे हैं। अब दोस्तों हम लोग बात करते हैं कि इसके लिए क्या-क्या exercise है। इसके लिए 4 exercise मैं आज आपको बताने वाला हूँ। इसे 4 exercise को अगर आप करते हैं तो आपके Lungs काफ़ी स्ट्रेंथन हो जाते हैं, आपके डायफ्राम मसल्स काफ़ी स्ट्रेंथन हो जाते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है, लंबी गहरी सांस लेनी है और इसे होल्ड करके रखना है। इसे होल्ड करके रखना है। अगर आपको लगता है कि 20 सेकंड मैं नहीं होल्ड कर पा रहा हूँ, 15 सेकंड नहीं कर पा रहा हूँ, अगर 10 सेकंड होल्ड कर रहा हूँ तो 10 सेकंड होल्ड करना है और इसे होल्ड करने के बाद धीरे धीरे करके छोड़ देना है। फिर इसे कोशिश करना है 10 सेकंड से 15 सेकंड पर लेके जाना है, 15 से 20 पर लेके जाना है, 20 से 25, 25 से 30, ऐसे करके day by day, day by day करके इसे इंप्रूव करना है। यानी कि लंबी गहरी सांस लेना है 10 सेकेंड, 20 सेकेंड, ऐसे करके डे बाय डे करके बढ़ते चले जाना है और इसे सुबह शाम करना है, कम से कम 15 से 20 बार करना है। आप देखेंगे कि आपके Lungs काफ़ी स्ट्रेंथन हो जाते हैं। अब दोस्तों दूसरी exercise, लंबी गहरी सांस लेनी है। दोनों हाथ को क्या करना, दोनों हाथों को यहाँ पर, और लंबी गहरी सांस लेकर के दोनों हाथ को बाहर की ओर फैलाना है इस तरह से। फिर आगे झुकते हुए सांस को छोड़ देना है। फिर लंबी गहरी सांस, थोड़ा होल्ड करके रखना है, फिर इसे नजदीक लाते हुए छोड़ देना है। इस प्रक्रिया को ऐसे करके कम से कम 15 से 20 बार करना है। अब दोस्तों इसी में जो है दूसरा exercise करना है। लंबी गहरी सांस, दोनों हाथ को ऊपर लेके जाना है, फिर नीचे आते हुए सांस को छोड़ देना है, फिर लंबी गहरी सांस, फिर नीचे आते हुए सांस को छोड़ देना है।
ये हो गया दूसरा एक्सरसाइज। तीसरे नंबर में क्या करना है दोस्तों, बहुत सारे फिजियोथेरेपिस्ट Lungs को स्ट्रेंथन करने के लिए, डायफ्राम मसल्स को स्ट्रेंथन करने के लिए स्पायरोमीटर का यूज करते हैं। वो स्पायरोमीटर आपको मार्केट से खरीद करके लेकर के आनी है। उसमें तीन बॉल लगे होते हैं। अब क्या करना है दोस्तों, उसे सीधा रखना है और सीधा रखने के बाद एक पाइप लगा रहता है, उसमें पाइप को मुंह में लेना है और उसे खींचने का कोशिश करना है। जब आप खींचते हैं अंदर की ओर तो आप देखते हैं कि बॉल या तो एक उठ रहा है या दो उठ रहा है या तीनों उठ रहा है। अगर तीनों उठ रहा है तो अच्छी बात है, आपके Lungs काफ़ी सपोर्ट कर रहे हैं। अगर एक उठ रहा है तो उसे कोशिश करना है डे बाय डे और सक करने की कोशिश करना है। उससे क्या होगा कि देखेंगे कि दो उठने लगा, तीन उठने लगा, इससे क्या होगा आपके Lungs स्ट्रेंथन हो रहे हैं। ये तो हो गई सीधा करके। अब इससे क्या करना, उल्टा कर देना है। अब स्पायरोमीटर को क्या करना है, उल्टा कर देना है और मुंह में जो पाइप लगी हुई है उससे क्या करना है, फूंकने की कोशिश करना है। जब आप फूंकते हैं तो डायफ्राम मसल्स क्या होता है, कॉन्ट्रैक्ट होता है और क्या होता है उससे क्या होगा कि आप जो फूंक रहे हैं उससे ये होगा कि आपके जो इसमें जो तीन बॉल जो लगे हुए हैं वो क्या होगा, वो धीरे धीरे ऊपर की ओर जाना लगेगा। एक दूसरा भी बॉल जाएगा, तीसरा भी जाएगा। अगर तीनों बॉल जा रहा है, कहने का मतलब है कि Lungs काफ़ी अच्छे हैं। अगर दो जा रहा है थोड़ा वीक है, अगर एक जा रहा है तो काफ़ी वीक है, उसे स्ट्रेंथन करने की ज़रूरत है। और इसे डे बाय डे कोशिश करना है कि जब आप फूंकते हैं तो फूंक करके थोड़ा सा कंटिन्यू फूंकते रहें, जिससे क्या है उसे होल्ड करना है, बॉल को क्या करना है, होल्ड करके जब ऊपर की ओर हो जाता है तो उसे होल्ड करके रखने की कोशिश करना है। इस तरह से आप देखेंगे कि आपके Lungs काफ़ी स्ट्रेंथन हो रहे हैं। अब दोस्तों चौथी नंबर, चौथे नंबर में क्या करना है, आपको कैंडल जो है चार कैंडल लेना है। चारों कैंडल को आपको क्या करना है, एक मीटर की दूरी पर रखना है और एक मीटर की दूरी पर आपको बैठ जाना है, उसे रख करके जला देना है। जलाने के बाद क्या करना है, उसे फूंक करके बुझाने की कोशिश करनी है। इस तरह से जब आप उसे बुझाने की कोशिश करते हैं तो आपको काफ़ी फोर्स लगानी पड़ती है। उसमें क्या होता है कि आपके Lungs भी एक्टिव हो जाते हैं, आपके डायफ्राम मसल्स भी एक्टिव हो जाते हैं। और आप इस तरह से जब बार बार जब करते हैं तो आप देखेंगे कि आपके Lungs जो है काफ़ी स्ट्रेंथन हो जाते हैं, स्ट्रांग हो जाते हैं। आपको एक्टिविटी करने में, काम करने में मन लगता है, आपको लंबे चलने में भी मन लगता है, आपको ब्रीदिंग डिफिकल्टी नहीं होती है। अब दोस्तों ये तो चार exercise, अब ये चारों exercise को आपको सुबह शाम कम से कम पंद्रह पंद्रह बार सभी exercise को करना है, जिससे क्या होता है कि आपके Lungs स्ट्रेंथन हो जाते हैं। अब हम लोग बात करेंगे कि होम्योपैथ, होम्योपैथ की कौन सी बेहतरीन दवा है जिस दवा को अगर यूज किया जाए जो कि Lungs पर काफ़ी अच्छे तरीके से काम करती है। इससे पहले मैंने एक वीडियो बनाया था Aspidosperma पर। Aspidosperma अगर आप लेते हैं तो वो कैसे काम करती है। दोस्तों अगर Aspidosperma medicine को अगर इस exercise के साथ साथ अगर लिया जाए, इन exercise के साथ साथ Aspidosperma medicine को लिया जाए तो आपके Lungs काफ़ी जल्दी इंप्रूव करते हैं। Aspidosperma काम कैसे करता है, ये क्या होता है, ये रिस्पिरेटरी सेंटर को क्या करता है, स्टिमुलेट करता है। जब आप इसे लेते हैं तो ये रिस्पिरेटरी सेंटर को क्या करता है कि श्वसन केंद्र को क्या करता है कि इंप्रूव करता है, उसे स्टिमुलेट करता है। जब वो स्टिमुलेट होता है तो आपके ब्लड में ऑक्सीजन का लेवल क्या होता है कि बढ़ने लगता है। उससे आपके ट्रैकिया, आपके ब्रोंक्योल्स, आपके ब्रोंकाई, आपके एल्वियोलाई और जहां पर एल्वियोलाई के पास कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन का एक्सचेंज होता है, सभी जो है प्रॉपर वे में काम करने लगते हैं और उससे क्या होता है कि वो भी स्ट्रेंथन होने लगते हैं। तो अगर आप Aspidosperma को इसके साथ साथ अगर लेते हैं, 20 बूंद सुबह, 20 बूंद दोपहर, 20 बूंद शाम, 20 बूंद रात, ऐसे करके अगर आप लेते हैं कुछ दिनों तक, तो दोस्तों इससे क्या होता है कि आपके Lungs काफ़ी स्ट्रेंथन हो जाते हैं और आपको डिज्निया की जो प्रॉब्लम यानी कि हाँफने की जो प्रॉब्लम है, आपको सांस फूलने की जो प्रॉब्लम होती है, आपको ब्रीदिंग डिफिकल्टी होती है, लंबा जब चलते हैं तो ऐसे लगता है कि कोई चीज़ मुझे ज़बरदस्ती सांस को लेना पड़ रहा है, ऐसा जो भी प्रॉब्लम होता है वो धीरे धीरे क्या होता है कि सॉल्व हो जाता है। और इसमें योग यानी कि आपको एक्सरसाइज के साथ साथ medicine अगर आप लेते हैं तो बहुत अच्छा काम करता है। तो दोस्तों मैं हर समय इस तरह का आपके लिए नॉलेजेबल वीडियो लेकर आता रहता हूं। अगर आपको यह मेरा वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करें, शेयर करें और अगर नहीं अच्छा लगता है तो कम से कम अनलाइक करें दोस्तों, जिससे कि मैं कोशिश करूंगा कि इसे और मैं इम्प्रूव कर सकूं। तो दोस्तों इसी के साथ में जय हिंद, जय भारत।